Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to current affairs logics. Friends, आज के इस वीडियो में देखिए हम कवर करेंगे फ़र्स्ट अगस्त के इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस। तो पहले हम कवर अप करेंगे डेली Current Affairs के सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। उसके बाद फ्रेंड्स हम कवर करने वाले हैं Static GK के भी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी। सो डेली Current Affairs के session में हम रोज़ आप लोगों को चार से पाँच क्वेश्चन Static GK के भी करवाते हैं, ताकि साथ में हम इस सेक्शन को भी कवर करते रहें। उसके बाद हम कवर करेंगे लास्ट डे के जो हैं कल यानी कल के रिवीजन क्वेश्चंस को भी, और उसके बाद हम टेस्ट के दो क्वेश्चन आप लोगों से पूछेंगे जिनके आंसर आप सभी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। तो आज की वीडियो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रही हैं, सो ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाली है। सो इसके अलावा फ्रेंड्स इस वीडियो का जो पीडीएफ है वो आप लोगों को हमारे टेलीग्राम से मिल जाएगा। टेलीग्राम का नाम है Current Affairs Logics। आप इसे टेलीग्राम पर सर्च भी कर सकते हैं या फिर लिंक एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से भी आप हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए एक इंपॉर्टेंट session को शुरू करेंगे एक इंपॉर्टेंट मोटिवेशन कोट से। Your morning sets up the success of your day. So आपके देखिए हर एक सुबह जो है ना ये सेट करती है आपकी डे की सक्सेस होने का, कि आपकी मॉर्निंग जो है आप अपनी मॉर्निंग किस तरह से रख रही हैं, क्या गोल आप सेट कर रहे हैं अपने दिन के लिए, ताकि वो दिन आप अच्छे से कंप्लीट कर पाएँ, अच्छे से उसको जो भी आपने सोचा उसको पूरा कर पाएँ। तो पॉजिटिव माइंड के साथ में उठें, तभी आप अपने डे को भी पॉजिटिव रख सकेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे आज के इंपॉर्टेंट डे से। पहला इंपॉर्टेंट डे है नेशनल माउंटेन क्लाइंबिंग डे। कब मनाया जाता है ये? फ़र्स्ट अगस्त को। तो एक अगस्त को मनाते हैं राष्ट्रीय पर्वतारोहण दिवस। इस दिन को मनाने के पीछे का मेन पर्पस क्या है? To commemorate the spirit of the challenging and adventurous sport of mountain climbing. भाई माउंटेन क्लाइंबिंग यानी पर्वतारोहण के चुनौतीपूर्ण और साहसिक खेल की भावना को स्मरण करने के लिए, उसे कमेमोरेट करने के लिए मनाया जाता है नेशनल माउंटेन क्लाइंबिंग डे। और ये हर साल कब मनाते हैं? फ़र्स्ट ऑफ अगस्त को। एक और इम्पॉर्टेंट डे मनाया जाता है एक अगस्त को, जो कि है वर्ल्ड लंग कैंसर डे। तो विश्व लंग कैंसर दिवस कब मनाते हैं? तो ये भी एक अगस्त को मनाया जाता है। इस दिन, ये दिन जो है दो हज़ार बारह से हर साल जो है एक अगस्त को मनाया जा रहा है। इस दिन को मनाने का उद्देश्य है to raise awareness and defeat the stigma and myth related to the deadly disease. तो ये जो डेडली डिसीज़ है इससे रिलेटेड जो भी लोगों के मिथ जुड़े हैं, जो इस लोग लोगों ने इससे कलंक जुड़ा रखे हैं, उसको हराना यानी उस सभी को चीज़ों को ख़त्म करना और लोगों को इसके बारे में जागरूक करना इस दिन का उद्देश्य है। तो ये दो हमारे आज के इंपॉर्टेंट डे हो गए। अब हम बात करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन की।
पहला क्वेश्चन है देखिए, Masoud Pezeshkian was sworn in as a president of which country. So अभी हाल ही में मसूद पेजेशकियन ने किस देश के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है? सो अभी हाल ही में ये बनी है ईरान देश के प्रेसिडेंट। ठीक है, कौन बने हैं उल्टा भी पूछ सकते हैं कि ईरान देश के अभी प्रेसिडेंट के रूप में शपथ किसने ली है? मसूद पेजेशकियन ने। ईरान जो है यहाँ की कैपिटल है तेहरान, करेंसी है यहाँ पे रियाल। अब बात करेंगे रिसेंटली अपॉइंटेड प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट्स के बारे में। सो अभी हाल ही में देखिए वेनेजुएला में प्रेसिडेंट बने हैं निकोलस मादुरो, तो ये यहाँ पे तीसरी बार बने हैं प्रेसिडेंट। एस्टोनिया में प्राइम मिनिस्टर बने क्रिस्टन माइकल। रवांडा में प्रेसिडेंट बने हैं चौथी बार पॉल कागमे। नेपाल में प्राइम मिनिस्टर बने हैं फोर्थ टाइम के पी शर्मा ओली और अभी लिथुआनिया में प्रेसिडेंट बनी गीतानास नौसेदा। तो ये सारे अपॉइंटमेंट बिल्कुल अभी न्यूली हैं, जो न्यूली हमारी कंट्रीज़ या कोई भी कंट्री है वहाँ पे अपॉइंट हुए हैं। इसके बाद देखिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है हमारा, recently Sado Sado gold and silver mines in which country have become part of UNESCO world heritage list. So ये जो साडो गोल्ड और जो सोन, सोने और चांदी की जो खदानें हैं ये किस कंट्री में है? इन्हें अभी हाल ही में यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची का हिस्सा ये बन गई हैं। तो ये कहाँ पे है? जापान में। तो Sado gold and silver mines कहाँ लोकेटेड है? जापान में ये लोकेटेड है। सो ये जो माइंस है इनको भी इंक्लूड किया गया है in the UNESCO world heritage list after South Korea dropped objection to their listing. भाई अभी साउथ कोरिया की भी लिस्टिंग हुई थी, लेकिन साउथ कोरिया ने उस पर काफ़ी ऑब्जेक्शन उठाया था। तो उस ऑब्जेक्शन के बाद जापान की जो ये माइंस हैं Sado gold and silver mines, इनको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल कर दिया गया। साउथ कोरिया ने ओपो क्यों इस प्रपोजल का विरोध किया? क्योंकि वर्ल्ड वॉर सेकंड के समय जब जो जापान है उसने कोरियन पेनिनसुला पर शासन कर रहा था, वहाँ पर देखिए बहुत ही एक तरीके से कह सकते हैं the use of involuntary Korean labour, यानी अनैच्छिक कोरियाई श्रम का प्रयोग किया गया था। इसलिए उन्होंने ये जो लिस्टिंग थी उसका विरोध किया। लेकिन इस लिस्टिंग जब साउथ कोरिया ने विरोध किया तो जापान की जो माइंस है उनको ऐड किया गया यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में। तो आपको सिंपल इतनी स्टोरी भी अगर नहीं याद रखनी तो आपको सिंपल माइंस का नाम और वो कहाँ लोकेटेड है ये आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what is the name of the Hamas leader who was recently killed in Iran?
हाल ही में ईरान में मारे गए हमास नेता का नाम क्या है? आंसर इस्माइल हानिये। तो इस्माइल हानिये जो है अभी हाल ही में जो है ईरान में ये मारे गए हैं और ये हमास लीडर है। The death of Haniyeh was confirmed by Iran Revolutionary Guard. तो ईरान के जो रेवोल्यूशनरी गार्ड्स हैं उन्होंने इस्माइल हानिये की मौत की पुष्टि की है। हानिये ने ईरान के नए राष्ट्रपति मसूद पेजेश्कियन के जो शपथ समारोह हुआ था, जो स्वेरिंग सेरेमनी हुई थी, उसमें भाग लिया था। सो ऐसा कहा गया है कि फिर उसके बाद वहाँ पे उनकी किसी तरह से उनकी जो है वो मौत हुई है और इसकी पुष्टि की है ईरान के रेवोल्यूशनरी गार्ड ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, defence minister and the dash join hands to help MSMEs in the defence sector. So रक्षा मंत्रालय और यहाँ पे बताना है अभी किसने रक्षा क्षेत्र में जो एमएसएमई यानी जो मीडियम स्मॉल जो एंटरप्राइजेस है, छोटे मोटे उद्योग हैं, उनकी मदद करने के लिए हाथ मिलाया है। तो एक तो डिफेंस मिनिस्ट्री हो गई और दूसरा हो गया नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, जिन्होंने हाथ मिलाया है। इसका मेन उद्देश्य है डिफेंस सेक्टर्स में जो एमएसएमई है उनका डेवलपमेंट करना, उनका विकास करना और जो भी उनकी कैपिटल है, जो उनकी पूंजी है, उसमें भी उनको ग्रोथ लेके आना कि वो आगे बढ़ सके, ज़्यादा से ज़्यादा जो है उनकी कैपिटल बन सके। ये एमओयू साइन हुआ था डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस प्रोडक्शन के एडिशनल सेक्रेटरी और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं उन्होंने जो है इस एमओयू को साइन किया। तो किस किस के बीच में हुआ है ये याद रखना है, डिफेंस मिनिस्ट्री और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which state has launched Goem Vinamulya Vij Yevajan scheme to increase solar rooftop potential. किस राज्य ने देखिए सौर छत क्षमता बढ़ाने के लिए गोएम विनामूल्य विज येवजन योजना शुरू की? तो इस योजना को शुरू किसने किया है? गोवा गवर्नमेंट ने। सो ये जो स्कीम है ये प्राइम मिनिस्टर की जो सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना है ना, उसी के अलाइनमेंट में, उसी के साथ ही इस स्कीम को लाया गया है। मतलब उसी के साथ ही ये स्कीम चलेगी जिस तर्ज पे वो स्कीम शुरू की गई थी। अब इसका उद्देश्य क्या है देखो, तो इसका उद्देश्य है जो सोलर रूफटॉप है, जो सौर छत है, उसकी क्षमता को बढ़ाना, उसके पोटेंशियल को बढ़ाना और जो रेजिडेंशियल घर हैं, जो आवासीय घर हैं, वो स्वयं अपनी इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करने में सक्षम हो सके तो उनको एम्पावर करना। क्योंकि जब वो सोलर एनर्जी का यूज़ करेंगे तो वो अपने घर में भी उसको यूज़ कर सकते हैं और उसको जनरे और अपनी इलेक्ट्रिसिटी खुद भी जनरेट कर सकते हैं। मतलब उनको बाहर से इतनी इलेक्ट्रिसिटी लेने की ज़रूरत नहीं होगी। तो एक तरीके से इलेक्ट्रिसिटी भी सेव होगी और सोलर एनर्जी भी ज़्यादा से ज़्यादा इंक्रीज़ होगी। गोवा स्टेट जो है ये एरिया वाइज सबसे छोटा राज्य है। फॉर्मेशन हुई थी इसकी थर्टी मई 1987 को। कैपिटल है यहाँ की पणजी। चीफ मिनिस्टर हैं प्रमोद सावंत और गवर्नर हैं पी एस श्रीधरन पिल्लई।
अगला क्वेश्चन देखिए, Which financial regulator has recently launched the Seva chatbot? तो जो सेवा चैटबॉट है ये अभी किसने लॉन्च किया है? तो सेबी ने लॉन्च किया है सेवा चैटबॉट। ठीक है, नाम से आप थोड़ा सा रिलेट भी कर लोगे। SEBI Securities and Exchange Board of India ने इंट्रोड्यूस किया है सेवा चैटबॉट को। ये जो चैटबॉट है ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इनेबल्ड चैटबॉट है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे काम करेगा और जो भी आप, जो भी इन्वेस्टर्स के क्वेश्चंस होंगे उनका ये आंसर करेगा, उत्तर देगा। सेबी की बात करें तो स्थापना हुई थी ट्वेल्थ अप्रैल 1988 को, हेडक्वार्टर मुंबई में है। चेयरमैन है माधबी पुरी बुच, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं जी राम मोहन राव। अगला क्वेश्चन है, who has been appointed as the chairman of the UPSC? So Union Public Service Commission यानी संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Answer is Preeti Sudan. So Preeti Sudan अब बन गई हैं UPSC की चेयरमैन। प्रीति सुदान, अ, जो है फॉर्मर यूनियन हेल्थ सेक्रेटरी रही हैं, लेकिन अब बनी है UPSC के चेयरपर्सन। किसकी जगह पर आई हैं ये? मनोज सोनी की जगह पर, जिन्होंने अभी कुछ दिन पहले ही पर्सनल रीजंस की वजह से रिज़ाइन कर दिया था, तो इनकी जगह पर आई हैं Preeti Sudan. Next question, who among the following has won the V Venkaiah epigraphy award 2024? निम्नलिखित में से किसने वी वेंकैया एपिग्राफी पुरस्कार 2024 जीता है? तो ये अवार्ड किसने जीता है? वी वेदाचलम जो है उन्होंने ये अवार्ड जीता। वी वेदाचलम की बात करें तो इन्होंने 25 से भी ज़्यादा बुक्स लिखी हैं और उनके सब्जेक्ट्स रहे हैं जैसे कि एपिग्राफी, न्यूमिस्मेटिक्स, जिसे कहेंगे हम मुद्रा शास्त्र, टेम्पल आर्ट, मंदिर कला, रिलीजन सोसाइटी। तो इन सभी विषयों पर 25 से भी ज़्यादा बुक्स लिखी हैं डॉक्टर वेदाचलम ने और इन्हें ही अभी मिला है वी वेंकैया एपिग्राफी अवार्ड। अवार्ड्स की बात आई है तो चले कुछ और भी अवार्ड्स की बात करें। इंटरनेशनल बुकर प्राइज़ 2024 किसे मिला है? जेनी अर्पनबेक और ट्रांसलेटर माइकल हॉफमैन को, और बुक का नाम है कायरोस। विटली गोल्ड अवार्ड जिसे ग्रीन ऑस्कर के नाम से भी जानते हैं, ये अवार्ड मिला है पूर्णिमा देवी बर्मन को। लच्छू महाराज अवार्ड 2024 में किसे मिला? पंडित राजेंद्र गंगानी को। और गोल्डमैन एनवायरनमेंट प्राइज़, इसे ग्रीन नोबेल प्राइज़ भी कहा जाता है, ये प्राइज़ किसे मिला है? आलोक शुक्ला को। तो इस तरह से देखो आप लोग रिवाइज़ करते रहें, क्वेश्चन से आप जितना ज़्यादा रिवाइज़ करेंगे उतना ज़्यादा बेनिफिट रहेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the Indian team has won how many gold, silver and bronze medal in the fifty sixth international chemistry olympiad. So अभी देखिए भारतीय टीम ने छप्पनवें अंतर्राष्ट्रीय रसायन विज्ञान ओलंपियाड में कितने पदक जीते हैं? तो यहाँ पे सारे ही पूछ लिए गए हैं, एक एक करके भी पूछ सकते हैं, ओवरऑल मिलाकर भी पूछ सकते हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, एक जीता है, देखो एक तो जीता है गोल्ड मेडल, दो जीते हैं सिल्वर मेडल और एक ही जीता है ब्रॉन्ज मेडल इंडियन टीम ने 56 इंटरनेशनल केमिस्ट्री ओलंपियाड में। अब ये कंपटीशन कहाँ पे हुआ था? तो सऊदी अरेबिया की रियाद सिटी में हुआ था। एक गोल्ड मेडल किसने जीता? महाराष्ट्र के देवेश भैया ने एक गोल्ड मेडल जीता है। जो दो सिल्वर मेडल्स आए हैं वो जीते हैं मुंबई के अवानीश बंसल और हैदराबाद के हर्षन पूसीना ने। और जो एक ब्रॉन्ज मेडल आया है वो किसने जीता है? मुंबई के कश्यप खांडेलवाल। तो इस तरह से अगर बात करें टोटल कितने मेडल्स जीते हैं इंडिया ने, इसमें फोर मेडल्स जीते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following country will host the Asia cup 2027? 2027 में देखिए जो एशिया कप होगा कौन सा देश जो है इसकी मेज़बानी करेगा? यहाँ मेंस की बात कर रहे हैं हम, मेंस एशिया कप की, तो ये होस्ट करेगा कौन सा देश? बांग्लादेश। और इसके अलावा 2025 वाला भी याद रखिएगा, 2025 में जो होगा उसे इंडिया होस्ट करेगी। फिर उसके बाद दो साल के बाद 2027 में एशिया कप होगा जिसे होस्ट करेगी कौन सी कंट्री? बांग्लादेश। तो ये दोनों ही वेन्यू इंपॉर्टेंट हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमारे डेली Current Affairs के तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। अब बात कर लेते हैं Static GK के आज के क्वेश्चंस के बारे में। सो देखिए आज का पहला क्वेश्चन है, in which year was Kalidas Samman established? So Kalidas Samman जो है किस वर्ष स्थापित किया गया था? तो इसकी स्थापना कब हुई थी? 1980 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following state have the highest literacy rate according to the census 2011? 2011 की देखिए जनगणना के अनुसार किस राज्य की साक्षरता दर सबसे अधिक है? तो सबसे अधिक साक्षरता दर कौन से राज्य की है? केरल स्टेट की। नेक्स्ट देखिए, fundamental duties were added in the constitution of India under the leadership of which prime minister of India? So Bharat के किस प्रधानमंत्री के नेतृत्व में भारत के संविधान में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया? फंडामेंटल ड्यूटीज़ जो ऐड हुई थी वो इंदिरा गांधी जी जो है उनके नेतृत्व में इनको जोड़ा गया था।
नेक्स्ट है which pillar inscriptions has recorded the achievement of Samudragupta who was known as the Napoleon of India for his conquest. किस स्तंभ शिलालेख में समुद्रगुप्त की उपलब्धियों का वर्णन है जिसे उसकी विजयों के लिए भारत का नेपोलियन कहा जाता है? तो कौन से पिलर इंस्क्रिप्शंस हैं वो? आंसर इज इलाहाबाद पिलर। तो ये थे हमारे आज के Static GK के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अब बात कर लेते हैं कल के क्वेश्चंस के बारे में। तो जो हमने कल के Current Affairs करे थे उनको हम एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है देखिए, निकोलस मादुरो ये किस कंट्री के बने हैं अभी प्रेसिडेंट? सो निकोलस मादुरो चुने गए हैं अभी हाल ही में वेनेजुएला देश के नए president. Next question, which is the first country in the world to release the first postage stamp on Ramlala of Ayodhya? Ayodhya के रामलला पर पहला डाक टिकट जारी करने वाला विश्व का पहला देश कौन सा बना है? Right answer is Laos. Next question है, who has launched ideas for life portal? तो आइडियाज़ फॉर लाइफ पोर्टल को किसने लॉन्च किया है? तो ये पोर्टल लॉन्च किया है भूपेंद्र यादव ने। भूपेंद्र यादव जो है हमारी एनवायरनमेंट मिनिस्टर हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, हमजा हज जो कि अभी इनका भी हाल ही में रिसेंट हुआ, किस कंट्री के फॉर्मर वाइस प्रेसिडेंट थे? तो हमजा हज जो हैं इंडोनेशिया के वाइस प्रेसिडेंट थे, पूर्व उपराष्ट्रपति थे, जिनका हाल ही में निधन हो गया। सो ये इंडोनेशिया के उपराष्ट्रपति रहे थे 2001 से 2004 तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के नए गवर्नर कौन अपॉइंट हुए हैं? तो अभी देखिए काफ़ी सारे स्टेट्स में गवर्नर चेंज हुए हैं। राजस्थान की बात करते हैं तो यहाँ पे नए गवर्नर बने हैं हरिभाऊ किशन राव बागड़ी। संतोष कुमार गंगवार की बात करें सो ये कहाँ पे बने हैं? तो ये अपॉइंट हुए हैं झारखंड स्टेट में। इसके अलावा बात करें जिष्णु देव वर्मा की, तो ये बने हैं तेलंगाना के नए गवर्नर। और सी पी राधाकृष्णन जो हैं ये अपॉइंट हुए हैं कौन से स्टेट में? तो ये बने हैं महाराष्ट्र के नए गवर्नर। तो ये सभी भी याद रखिएगा। इसके बाद देखिए सुहेल एजाज़ खान जो है किस देश में बने हैं इंडिया के नए एम्बेसडर? तो ये बने हैं येमेन देश में। Who is honoured for the prestigious lifetime achievement award for research in diabetes? So diabetes में रिसर्च के लिए किसे लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला है? पीयूष गोयल को। Who is the author of the book जिसका टाइटल है ब्रेकिंग रॉक्स एंड बैरियर्स? तो ये बुक किसने लिखी है? तो ब्रेकिंग रॉक्स एंड बैरियर्स की ऑथर हैं सुदीप्ता सेनगुप्ता।
Manu Bhaker and Sarabjot Singh won which medal in mixed 10 metre air pistol at the Paris Olympics 2024? So Manu Bhaker और सरबजोत सिंह ने पेरिस ओलंपिक में जीता है कौन सा? ब्रॉन्ज मेडल। एक और यहाँ पे पॉइंट याद रखिएगा कि ये मनु भाकर का जो है दूसरा मेडल है ओलंपिक में, और मनु भाकर पहली इंडियन एथलीट बनी है जिन्होंने एक ही ओलंपिक गेम्स में दो मेडल्स जीते हैं। इससे पहले भी मनु भाकर ने महिलाओं की 10 मीटर एयर पिस्टल इवेंट में जीता था ब्रॉन्ज मेडल। सो यहाँ पे हमारे कंप्लीट हो गए हैं सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। नाउ डिस्कस करते हैं जो कल टेस्ट के क्वेश्चन पूछे थे उनके बारे में। सो, पहला क्वेश्चन पूछा था, मिन आंग हाइंग किस कंट्री के बने हैं एक्टिंग प्रेसिडेंट? सही आंसर है म्यांमार। इसके बाद फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, श्रमिक बसेरा योजना किसने शुरू की? तो गुजरात सरकार ने शुरू की है श्रमिक बसेरा योजना। सो आप सभी के दोनों क्वेश्चन के आंसर बिल्कुल सही थे और आज के हमने कमेंट किसके इंक्लूड किए हैं? अमित वर्मा एंड प्रत्यूषा देश। तो thank you both of you. और इसी तरीके से हम आज भी आप लोगों से पूछेंगे टेस्ट क्वेश्चंस के बारे में, इनके आंसर भी आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिखनी है। तो पहला क्वेश्चन देखिए, Which city of India is known as the Athens of the East? पूर्व का एथेंस कौन से शहर को कहा जाता है? और सेकंड क्वेश्चन है, झंडा सत्याग्रह 1923 का जो झंडा सत्याग्रह है ये कौन से शहर में आयोजित किया गया था? तो इन दोनों क्वेश्चन के आंसर आप जल्दी से हमें कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। और इसी के साथ आज का हमारा डेली Current Affairs का ये इंपॉर्टेंट session यहाँ पे कंप्लीट होता है। फ्रेंड्स, जुलाई की अब आपको मंथली Current Affairs की हम वीडियो प्रोवाइड करेंगे जिसमें हम सेक्शन वाइज आपको सब कवर कराएंगे। लेकिन जुलाई की जो टॉप 100 क्वेश्चन की वीडियो है वो अपलोड हो गई है, जिसमें टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिए गए हैं पूरे जुलाई मंथ के। अगर आपने नहीं देखी है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी, वरना फ्रेंड्स जो मंथली Current Affairs का जो प्लेलिस्ट है वहाँ पे आप इसको चेकआउट कर सकती हैं। और आगे भी एक एक करके हम और भी मंथली Current Affairs की वीडियो आपके लिए लेके आते रहेंगे, तो आप लोग हमारे चैनल से जुड़े रहें। Thank you so much for watching this video.